जब वह एकादशी का व्रत करना प्रारंभ नहीं कर देता। जब एकादशी व्रत के पूजा और उपाय नियम इंसान प्रारंभ कर देता है, उसके शरीर में कभी पाप नहीं रुकते और उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। आज मैं आपको देवउठनी एकादशी के कुछ उपाय बता रहा हूं। देवउठनी एकादशी बड़ा गुण, इस दिन उपाय करने से हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं। संतान की प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है और जो भी इच्छाएं मन में हैं सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। एकादशी वाले दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से स्वयं भगवान विष्णु माता लक्ष्मी सहित घर के अंदर निवास करते हैं। जो एकादशी वाले दिन तुलसी विवाह करता है, अपने हाथ से तुलसी जी का विवाह शालग्राम जी के साथ करता है, उसके पुण्य को कोई नहीं कह सकता। अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है या कार्यों में रुकावटें आ रही हैं तो आप ये उपाय कर सकते हैं। या आप अच्छा खासा कमा रहे हैं, तरक्की नहीं हो पा रही है, तो आप ये उपाय कर सकते हैं। पुत्र की या पुत्री की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। और आपके प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रहा है तब भी आप उपाय करें। उसके बाद में आप भगवान की एकादशी की कथा का श्रवण करें। देवउठनी एकादशी की, प्रबोधिनी एकादशी की कथा का श्रवण करें। उसके बाद में आप कुछ सामान लेकर के रखें, जो सामान मैं लिखा रहा हूं। शुद्ध देसी घी का दीपक, इक्यावन तुलसी के पत्ते, पांच गुड़ की डली, दो नारियल, धूपबत्ती, थोड़ी सी किस्मत, चने की दाल, हल्दी, ये सारा सामान लेकर के रख लें। और साथ में आपको दो नारियल भी लेकर के रखने हैं। ये सारा सामान इकट्ठा कर लें। अब आपको भगवान के सामने बैठ जाना है। सबसे पहले आप भगवान के नामों का उच्चारण करते हुए हाथ में जल लेकर के कहें कि हे प्रभु, मैं अपनी मनोकामना के लिए, इस मनोकामना के लिए, जो मनोकामना हो वो भी बोलनी है कि इस मनोकामना के लिए आपका नाम ले रहा हूं, यह उपाय मैं कर रहा हूं, आप हमारी मनोकामना पूरी करें। उसके बाद में यहाँ पर सालग्राम और तुलसी जी हों, उनके सामने बैठना है आपको। और वहां पर आपको चारों तरफ यानी चार दीपक जला देने हैं। चार दीपक ऐसे जलाएं, कम से कम एक घंटे तक जलते रहें।
उसके बाद में आपको उपाय करने हैं और शाम को भी आपको पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना है। एकादशी वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाने से स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का घर के अंदर वास होता है। यह मैं नियम बता रहा हूँ और उपाय मैं बता रहा हूँ, जैसे मैं बताऊं उसी प्रकार से आप करते जाएं। भगवान के सामने संकल्प करके घी का दीपक जला दें, भगवान को फल अर्पण कर दें, दो नारियल भगवान के सामने चढ़ा दें। उसके बाद में आप तुलसी माता के सामने दीपक आप जला करके एक एक पत्ता सालग्राम जी पर चढ़ाते जाएं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ऐसा बोलते जाएं, पत्ता चढ़ाते जाएं। उसके बाद में आप एक माला जाप, कम से कम एक माला जाप करें तो ज्यादा भी कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र की। उसके बाद में एक लोटे में थोड़ी सी हल्दी डालें, चने की दाल डालें, थोड़ा सा गुड़ डालें, हाथ में चने की दाल लेकर के बृहस्पतिवार की पूरी कथा सुन लें। यह उपाय करने के बाद में आपको तुलसी माता को नमस्कार करना है और उनकी परिक्रमा करनी है। तुलसी माता की परिक्रमा करने के बाद में आपको गौशाला जाना है। गौशाला जाना है और जो आपने पांच डली भगवान के सामने रखी थी वह पांचों डली गौ माता को खिला दें। और सालग्राम जी की जब शादी हो तो आप अपने हाथ में सालग्राम जी को लेकर के अग्नि के फेरे लगाएं। अगर ना कर सके तो कोई बात नहीं है, यह उपाय जरूर करें। उस जब गौ माता को आप गुड़ खिलाएंगे तो गौ माता की भी परिक्रमा करनी है। उसके बाद में आपको घर वापस आ जाना है। जो हल्दी आपके पास बची हुई है उससे घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बना दें। और सुबह भी आपको ध्यान रखना है, जब स्नान करें तो स्नान के करने वाली बाल्टी में थोड़ी सी हल्दी डाल के स्नान करें। स्नान जब आप सुबह कर लें उसके बाद में आपको भगवान सूर्यदेव को जल अर्पण करना है। तो लोटे में थोड़ा सा गंगा जल और जल भर के पुष्प उसमें डाल करके थोड़ी सी चावल डाल करके सूर्यदेव को जल अर्पण करें। इस प्रकार से सूर्यदेव को जल अर्पण करने से घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। फिर शाम के समय आप पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएंगे। पीपल वृक्ष के नीचे आप घी का दीपक जलाएंगे और सात परिक्रमा करेंगे। फिर शाम को ही भगवान शिव जी के सामने भी आप दीपक जलाएंगे और उनके ऊपर एक रुद्राक्ष चढ़ा देंगे। रुद्राक्ष ले आए कहीं से, पूजा वाली दुकान से मिल जाता है। एक रुद्राक्ष आपको शिवलिंग पर अर्पण करना है। ध्यान रखें, जिस जैसे मैं बता रहा हूं उसी प्रकार से करते जाएं।
शिवलिंग पर आपको एक रुद्राक्ष अर्पण कर देना है। वीरवार की कथा आपने कर ली, भगवान विष्णु का ये उपाय कर लिया, पीपल वृक्ष का ये उपाय कर लिया। इतना उपाय करने से आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। जिस भी मनोकामना से आपने उपाय किया है, कोई भी मनोकामना हो, वह मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। और ध्यान रखें कि इस दिन एकादशी वाले दिन तामसिक भोजन नहीं खाना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना है। ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, ओम बृहस्पति नमः या ओम गुरुवे नमः, इन मंत्रों का पूरे दिन अपने मन में जाप करते रहें। झूठ नहीं बोलना है, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। और अगर एकादशी का व्रत रखें तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर एकादशी का व्रत ना रख सके तब भी कोई बात नहीं है, लेकिन इन उपायों को आप जरूर करें और फिर देखें कितना ज़्यादा प्रभाव होता है और शीघ्र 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 मनोकामना आपकी पूरी हो जाएगी। ओम गुरुवे।